चलें जी, आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, हम लोग कहाँ तक पहुँच गए थे? हम लोग हम लोग थे अपने कॉम्पिटिटर एनालिसिस की तरफ। कॉम्पिटिटर एनालिसिस से होते हुए अब हम आ गए अपने Profit Margin calculate calculation की तरफ। मैं दोबारा ये चीज़ मेक श्योर कर दूं कि हम Profit Margin पर यूनिट के ऊपर कैलकुलेट करते हैं, ठीक है जी, पर यूनिट के ऊपर Profit Margin कैलकुलेट करते हैं कि अगर हमारा एक यूनिट सेल होगा तो उसके ऊपर हमें क्या प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है जी। तो हम लोगों को टारगेट प्राइस का पता लग गया था कि टारगेट प्राइस हमारी क्या होगी। ये कहाँ से पता लगेगा? ये हमें हमारे कंपटीशन एनालिसिस से पता लगेगा। सेकंड चीज हमने यहाँ पे मेंशन किया वो है मैन्युफैक्चरिंग फीस। अब मैन्युफैक्चरिंग फीस के पीछे हमने कल एक अच्छा खासा लेक्चर लिया है, अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया है। वो हमने क्या चीज़ की थी बेसिकली, हमने फिर यहाँ पे अब हमने ना बेसिकली अपनी तरफ से एस्टिमेशंस नहीं लगानी है कि अली बाबा पे इतने की मिल रही है तो शायद हमें इतना Profit Margin मिल जाएगा, वो हमारे लिए था। अब हमने आगे क्लाइंट को चीज़ें प्रोवाइड करनी है तो उसके अंदर एस्टिमेशंस नहीं चलेंगी, उसके अंदर हमने उसको प्रूफ के साथ चीज़ें प्रोवाइड करनी है, हमने अपने मैन्युफैक्चरर के साथ, हमने अपने सप्लायर के साथ कॉन्टेक्ट करना है, ठीक है जी। और उसके साथ हमने उससे एम ओ क्यू वगैरह और उसके साथ हमने उससे लेने हैं कोटेशन वगैरह लेनी है, ठीक है जी। ये सब चीज़ें हमने अपने सप्लायर से लेनी है लाजमन, और उसका हमने कल तरीका देख लिया था किस तरह लेनी है, क्या मॉड्यूल होगा। तो हम लोग कहाँ पे थे? हम लोग सप्लायर के साथ हमने बात की थी गार्लिक प्रेस की प्रोडक्ट के लिए। तो गार्लिक प्रेस हमने यहाँ पे आकर कीवर्ड टाइप किया और हम गार्लिक प्रेस की प्रोडक्ट के ऊपर चले गए। अब मैसेजेस, अब आपको रिप्लाई है, देखिए ना एक मैसेज आया हुआ है, ये मेरे ख्याल से जब जिस सप्लायर के साथ हमने कल बात की थी ना उसी का रिप्लाई आया हुआ है, ठीक है जी। चेक कर लेते हैं, मैसेजेस के ऊपर क्लिक करें, ये लें जी, हम मैसेजेस के अंदर आ गए। इसके अंदर आपने जितने भी सप्लायर के साथ कॉन्टैक्ट किया होगा ना, सबके मैसेजेस आपको यहाँ पे शो हो रहे होंगे। तो हम देख लेते हैं, ये देखें जी बेला वोंग, इसका रिप्लाई आया हुआ है। मोस्टली ये लोग ना जब सुबह हम हमारे से ना ये तीन घंटे आगे हैं, चाइना का टाइम हमसे तीन घंटे आगे है, तो ये लोग मोस्टली सुबह के टाइम ना रिप्लाई कर रहे होते हैं। सुबह हमारे नौ बजे से लेकर तीन बजे तक इनका रिप्लाई आ रहा होता है, ठीक है जी। विच प्रोडक्ट यू नीड, अब ये देखें, अब इसने जो रिप्लाई किया है वो एक बहुत ज़्यादा मतलब मेरे लिए कंफ्यूजिंग रिप्लाई है। विच प्रोडक्ट यू नीड, मतलब ये चीज़ शो करा रही है कि ये कोई थर्ड पार्टी सेलर है, ये कोई थर्ड पार्टी सेलर है और इसके पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं, इसके पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है जी। अब ये देखें, मैंने एक मैंने आज सुबह ये अपने अपने लिए एक नई सेलर के साथ कांटेक्ट किया था, और आपको कैसे पता लगेगा कि एक सेलर जेन्युइन है? ये देखें, जब आप उसको पहला मैसेज करते हैं ना तो साथ आपको ये प्रोडक्ट की इमेजेस शो होना स्टार्ट हो जाती है।
जब आप उसको पहला मैसेज करते हैं ना तो आपको यहाँ पे प्रोडक्ट की लिस्टिंग शो होना स्टार्ट हो जाती है। ये भी एक क्लैरिफिकेशन है सेलर की, ये भी एक क्लैरिफिकेशन है सेलर की। अब ये देखें, इसके ऊपर मैंने इसको पहला मैसेज किया, ना इसकी प्रोडक्ट की इमेज शो हो रही है मुझे, ना कुछ और शो हो रहा है मैसेजेस में। इसका मतलब ये है ये कोई थर्ड पार्टी सेलर थी, ये कोई थर्ड पार्टी सेलर थी, इसके पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं, इसके पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं और मल्टीपल प्रोडक्ट्स के ऊपर ये काम कर रही है। ये हमसे ऑर्डर पकड़ती है, पीछे सप्लायर से कॉन्टेक्ट करती है और उनसे ऑर्डर पकड़ के हमें देती है। तो ये एक थर्ड पार्टी सेलर है। अब इसने तो अपनी इमेज भी नहीं लगाई हुई, बाकी सबने अपनी इमेजेस लगाई हुई हैं प्रोफाइल में, तो ये चीज़ शो कराती है कि एक जेन्युइन सेलर को, ये डिफरेंस है एक जेन्युइन सेलर में और एक थर्ड पार्टी सेलर में। चलो लेट्स सपोज हमारा तो काम अभी समझने का ना, तो लेट्स सपोज मेरी से बात होगी, मैंने इसे कोटेशन वगैरह ले ली और ये राजी हो जाती है मेरी 0.7 डॉलर की प्राइस के ऊपर कि मैं आपको एक पीस उसकी पैकेजिंग वगैरह सब कुछ करके without without DDP without DDP, मेरे लफ्जों पे गौर करना है आज आप लोगों ने कि मैं आपको एक पीस की मैन्युफैक्चरिंग 0.7 डॉलर पे देने के लिए तैयार हूं, लेकिन मैं डीडीपी की सर्विस नहीं दूंगी आपको। इसके लिए हमने क्या करना है वो अब आगे चल के हम देखेंगे। तो मतलब बगैर डीडीपी मुझे ये प्रोडक्ट मिल रही है 0.7 डॉलर के ऊपर, तो मैं मैन्युफैक्चरिंग फीस विदाउट डीडीपी लिखूंगा यहाँ पे। विदाउट डीडीपी का, डीडीपी तो आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग होगी होगी होपफुली अब तक कि डीडीपी क्या होता है और एफओबी वगैरह क्या होता है, मैंने कल आप लोगों को बता दिया था। तो विदाउट डीडीपी मुझे कितने का मिल रहा है, ये 0.7 डॉलर के अंदर, ठीक हो गया जी। विदाउट डीडीपी मुझे मिल रहा है, ठीक है, रीजनेबल है, रीजनेबल है, क्योंकि हमने एस्टिमेशन लगाई थी टू डॉलर की, हमने कितने की एस्टिमेशन लगाई थी, टू डॉलर की, और ये तो हमें बहुत ज़्यादा मतलब एक रीजनेबल अमाउंट पे मिल गया हुआ है। अच्छा जी, मैन्युफैक्चरिंग होगी विदाउट डीडीपी। अब आगे शिपिंग फीस भी तो लगानी है ना मैंने, कि मेरी शिपिंग फीस क्या होगी। अब शिपिंग फीस मुझे अब खुद देखनी पड़ेगी, मुझे खुद लोगों से कांटेक्ट करना पड़ेगा, मुझे अब खुद फ्राइट फॉरवर्डर से कांटेक्ट करना पड़ेगा। Shipping fees for freight forwarders, मैं अगर यहाँ पे ये लिखूं तो आप लोगों को ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी, क्योंकि हमने फ्राइट फॉरवर्डर को हायर करना है अब, क्योंकि अब वही फ्राइट फॉरवर्डर ही मेरे लिए शिपिंग करेगा, क्योंकि ये सप्लायर ने तो कह दिया कि मैं आपके लिए शिपिंग प्रोवाइड नहीं करूंगी, तो आप खुद जाओ फ्राइट फॉरवर्डर को हायर करो या जिस मर्जी को हायर करो, वो अब आपकी, आपके लिए आपकी शिपिंग करेगा। तो मैंने फ्राइट फॉरवर्डर कहाँ से हायर करने हैं? फ्राइट फॉरवर्डर के लिए भी तो कोई जगह होनी चाहिए ना, फ्राइट फॉरवर्डर कहाँ से हायर करनी है? अली बाबा, अली बाबा आपको फ्राइट फॉरवर्डर की सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है, ठीक है जी। और अली बाबा के जो फ्राइट फॉरवर्डर्स हैं ये रीजनेबल भी हैं, इनकी प्राइस भी बहुत निगोशिएबल है, ठीक है जी, बहुत मिनिमम प्राइस के ऊपर शिपिंग देते हैं, हमारी एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक इनकी प्राइसिंग होती है और कस्टम क्लियर करवा के देते हैं आपको। आपकी इन्वेंट्री अमेज़न के वेयर हाउस तक या जहां भी आप पहुंचाना चाहो वहां पहुंचा के देते हैं, क्योंकि ये इनके पास डॉक्यूमेंट्स होते हैं सारे वेरीफाइड होते हैं ये फ्राइट फॉरवर्डर्स और बहुत ज़्यादा रीजनेबल और इनका तो अली बाबा ट्रस्ट वर्दी है। मतलब अगर आपका जो फ्राइट फॉरवर्डर है वो आपकी शिपिंग ऑन टाइम ना करे तो उस केस को कौन हैंडल करेगा? अली बाबा हैंडल करेगा। ठीक है जी? तो हमारे पास एक वेरीफाइड प्लेटफॉर्म होना चाहिए जो कि हमारी शिपिंग को भी हैंडल करे। तो फ्राइट फॉरवर्डर ही भी हम यहाँ से ही हायर करेंगे। ये देखिए जी फ्राइट फॉरवर्डर की ऑप्शन आ गई। अब डिपेंड आपके ऊपर करता है। डिपेंड आप आपके ऊपर करता है, आप बाय एयर लो या बाय सी लो। वैसे ये लोग बाय एयर भी प्रोवाइड करते हैं और बाय सी भी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है जी? अब ये देखें फ्राइट फॉरवर्डर्स आ गए। ये देखें, इसको पता है कि अमेज़न के लिए ज़्यादातर आते हैं। तो ये देखें अमेज़न के लिए है और एक बॉक्स के ऊपर ये ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो से लेकर two point two zero box dollar ले रहा है। रीजनेबल है रीजनेबल है। गोल्ड सप्लायर भी है ट्रेडमार्क एश्योरेंस भी है जेम्स भी हैं इसके पास, तीन साल का एक्सपीरियंस भी है एंड ब्ला ब्ला ठीक है जी? तो ठीक है रीजनेबल अमाउंट है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मुझे पर किलोग्राम के ऊपर मिले। मैं चाहता हूँ कि मुझे वो फ्राइट फॉरवर्डर मिले जो मुझे पर किलोग्राम के ऊपर दे ताकि मैं उससे एस्टिमेशन लगा सकूँ कि मुझे कितने चार्जेस पड़ने हैं। यहाँ पे दूसरा बंदा नजर आ रहा है कि 0.99 से लेकर 1.8 तक रीजनेबल है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि पर किलोग्राम के ऊपर आपको अप्रोक्सीमेटली टू डॉलर चार्जेस पड़ते हैं फ्राइट फॉरवर्डर की फीस के लिए। ठीक है जी, तो ये एक रीजनेबल बंदा है, लेकिन रिस्पॉन्स रेट अच्छा है इसका, गोल्ड कॉइन भी है, ट्रेडमार्क एश्योरेंस भी है और एक साल का एक्सपीरियंस है। चलें, मतलब मैं इसे बात कर सकता हूँ, मैं इसे बात कर सकता हूँ। इसी तरह मैं दो से तीन फ्राइट फॉरवर्डर के साथ बात करूंगा। ये भी देखें, ये भी फ्राइट फॉरवर्डर है, ठीक है जी, और ये बहुत ज़्यादा रीजनेबल ले रहा है। मिनिमम 50 किलोग्राम आपका होना चाहिए। अब यहाँ पे ना बेसिकली इन्होंने लिखा तो होता है कि मिनिमम इतने ये, मिनिमम इतना ये, लेकिन अगर आपने लेस देन 50 किलोग्राम भी करवाना है ना तो तब भी कोई इशू नहीं है, तब भी कोई इशू नहीं है, ये लोग कर देते हैं, इन्होंने वैसे ही लिखा होता है यहाँ पे। तो ये भी ठीक है। वैसे इसका तीन साल एक्सपीरियंस है, ट्रेडमार्क एश्योरेंस है, जेम्स बहुत अच्छे हैं इसके, वेरीफाइड है, गोल्ड कॉइन नहीं है लेकिन वेरीफाइड है, तो मैं इससे भी बात कर सकता हूँ। इसी तरह मैं तकरीबन जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोग अपनी मैन्युफैक्चरिंग के लिए, प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम लोग तकरीबन कोई 10 से 12 सप्लायर्स के साथ कांटेक्ट करते हैं ना उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए। उसी तरह अपनी शिपिंग के लिए to hire a freight forwarder हम लोग तकरीबन पाँच से छः फ्राइट फॉरवर्डर्स के साथ लाजमन कॉन्टैक्ट करेंगे, ठीक है जी। और इन फ्राइट फॉरवर्डर्स को हमने किस तरह इनके साथ बातचीत करनी है, क्या प्रोसीजर होगा, आज हम उसको देखेंगे। अच्छा जी, फ्राइट फॉरवर्डर हायर करना है, लेट्स सपोज ये फ्राइट फॉरवर्डर है, ठीक है जी, ये वाला जिसके पास गोल्ड कॉइन भी है, ट्रेडमार्क इंश्योरेंस वगैरह भी है, सब कुछ है, तो इसका रिस्पॉन्स भी मुझे अच्छा आ रहा है, ठीक है जी। और इसकी प्राइस भी बहुत ज़्यादा निगोशिएबल है, मतलब ये लेस देन वन या लेस देन वन पॉइंट एट ले रहा है, बहुत ही रीजनेबल है। और जब मैं इसे बात करूंगा, जब मैं इसे बात करूंगा तो ये मुझे कोटेशन सेंड कर देती है पर किलोग्राम के ऊपर 1.8 की, तो तब भी मेरे लिए बहुत ज़्यादा रीजनेबल है, क्योंकि मैंने एस्टिमेशन लगाई थी टू डॉलर की। मैंने जब हम लोगों ने एस्टिमेशन की थी, अगर आप लोगों को याद होगा जब अमेज़न के ऊपर हमने कंपटीशन एनालिसिस किया था, तो इस इसलिए इसीलिए किया था ताकि हमें पता हो कि हमारी मैक्सिमम लिमिट्स क्या हैं, हमारी मैक्सिमम लिमिट्स क्या हैं। तो उस इमेज को बेसिकली मैंने आपको इमेज तो नहीं सेव की थी, लेकिन वो जो इमेज आएगी आपके सामने AMZScout की, जिसके ऊपर Profit Margin आपको शो हो रहा होगा, तो उस इमेज को आप लोगों ने सेव कर लेना है ताकि आपको पता हो कि जब मैंने एस्टिमेशन की थी तो एस्टिमेशन के अंदर इतने डॉलर मैंने मैन्युफैक्चरिंग फीस के ऊपर लगाई थी और इतने डॉलर मैंने शिपिंग फीस के ऊपर लगाए थे। ये था हमारा कॉम्पिटिटर जिसको हमने उस दिन रखा था। होपफुली यहाँ पे सेव होगा, लेकिन अगर ना भी हुआ तो कोई इशू नहीं है। हाँ सेफ है। तो इसकी इमेज ले लेनी है मैंने। टू डॉलर मैंने लगाए थे फॉर मैन्युफैक्चरिंग फीस, और दो डॉलर के लिहाज से ही मैंने हिसाब किताब लगाया था कि पर यूनिट के ऊपर मुझे इतने डॉलर पड़ेंगे। तो ये जो सप्लायर है, ये जो फ्राइट फॉरवर्डर है, ये मुझे लेस देन टू डॉलर के ऊपर मेरी शिपिंग कर देगा पर किलोग्राम की। तो इससे मैं बात करूंगा, इसके साथ मैं कॉन्टैक्ट करूंगा। ठीक है जी, इस तरह मैंने फ्राइट फॉरवर्डर हायर करना है। ठीक है जी, तो फ्राइट फॉरवर्डर हमें यहाँ पे अलीबाबा से ही इजीली मिल जाएंगे। अब यहाँ पे ना बेसिकली बहुत सारे प्राइवेट फ्राइट फॉरवर्डर्स भी होते हैं, ग्रुप्स भी बने हुए हैं इनके, लेकिन क्योंकि हमें चाहिए वेरीफाई, हमने हमें क्योंकि हमारी ये लोग मोस्टली होता है कि इन लोगों की जो शिपिंग होती है ना वो ऑन टाइम नहीं होती है, तो हमारे पास कोई ऐसा होना चाहिए कि जिसकी जो सर्विस हो वो ऑन टाइम हो, हमें उसका पता हो, हमें उसकी एड्रेस का पता हो, ताकि हम उसको आ, उसको पकड़ सकें और अपनी जो डिलीवरी है वो ऑन टाइम करवा सकें।
ਥੋੜੇ ਕੱਚਾ ਇੱਧਰ ਵੇਖ ਲਓ। ਲਾ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਮੁੰਡੇ ਨੇ।
तो उन सब प्रोसीजर को हैंडल करने के लिए जो सबसे मेन और जो सबसे वेरीफाइड प्लेटफॉर्म है वो अलीबाबा ही है। अलीबाबा के ऊपर से हमें सबसे ज़्यादा वेरीफाइड और सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल सप्लायर्स इजीली मिल जाते हैं। तो फ्राइट फॉरवर्डर हम लोग हमेशा अलीबाबा से ही हायर किया करेंगे। सर ये पोर्ट से करेगा या सेलर से? मैं सर एफओबी टॉपिक बता रहे हैं आप। अब बेसिकली ना ये जो फ्राइट फॉरवर्डर होता है ये पोर्ट से भी कर देता है। अगर तो आपका सप्लायर आपको कहे कि मैं आपको एफओबी दूंगा तो ये फिर उधर से पोर्ट से करेगा। अगर आपका सप्लायर आपको कहेगा कि नहीं मैं आपको एक्स वर्क्स दूंगा, ई एक्स डब्ल्यू वाली सर्विसेज दूंगा, तो ये आपकी जो इन्वेंट्री है वो फिर सप्लायर के वेयर हाउस से उठाएगा, मतलब सप्लायर की फैक्ट्री से उठाएगा। ठीक है, ये डिफरेंट वेरीफाई करती है situation according to your supplier. ठीक है जी, कि आपका सप्लायर आपको एफओबी दे रहा है या आपका सप्लायर आपको एक्स वर्क्स दे रहा है। अगर तो आपका सप्लायर आपको एफओबी दे रहा है, ठीक है जी, तब आपने अपने फ्राइट फॉरवर्डर को क्या कहना है कि आपने मेरी इन्वेंट्री कहाँ से उठानी है, चाइना की पोर्ट से। ठीक है जी, और अगर आपका सप्लायर आपको कहता है कि मैं आपको एक्स वर्क्स दूंगा, तब आपने अपने फ्राइट फॉरवर्डर को कहना है कि आपने मेरी इन्वेंट्री मेरा जो सप्लायर है उसकी फैक्ट्री से उठानी है। और ऑब्वियसली ऑब्वियसली अगर आपका सप्लायर आपको एफओबी देता है ना, तब आपको प्राइस में बहुत ज़्यादा कंसेशन हो जाती है। भला किस तरह? क्योंकि चाइना की गवर्नमेंट का एक रूल है, चाइना की गवर्नमेंट का एक रूल है कि अगर आप एक्सपोर्ट करते हो अपनी इन्वेंट्री या कोई भी चीज़ एक्सपोर्ट करते हो ना, तो चाइना की गवर्नमेंट आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन देती है। आपको तकरीबन फाइव टू टेन परसेंट उस प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर जो आपको कॉस्ट आई होती है ना, वो रिफंड करती है चाइना की गवर्नमेंट। तो अगर तो आपका जो सप्लायर है वो आपको दे रहा है एफओबी, तो आपने भी अपने सप्लायर को कहना है कि क्योंकि आप मुझे एफओबी दे रहे हैं और आपको रिफंड मिलेगा गवर्नमेंट की तरफ से, तो आप मुझे भी मेरी मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर कोई रिलैक्सेशन दो, मुझे भी मेरी मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर रिलैक्सेशन दो, ठीक है जी। तो वो फिर आपको भी एक या दो परसेंट की रिलैक्सेशन दे देता है पर प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर। दोबारा सुन लें कि अगर आप लोग अपने सप्लायर से एफओबी ले रहे हैं तो एफओबी का रूल ये है कि आपका जो सप्लायर होगा वो चाइना की गवर्नमेंट तक आपकी इन्वेंट्री, चाइना की पोर्ट तक आपकी इन्वेंट्री खुद पहुंचाएगा। और जब वो ये काम करता है ना कि खुद अपनी इन्वेंट्री एक्सपोर्ट्स के लिए पोर्ट तक पहुंचाता है, तो पोर्ट में मौजूद होती है चाइना की गवर्नमेंट के एजेंट, वो उसको रिफंड करते हैं प्रोडक्ट की प्राइस की कुछ अमाउंट फाइव टू टेन परसेंट। तो अगर तो आपका सप्लायर आपको एफओबी दे रहा है ना, तो आपने अपने सप्लायर से ये बात करनी है कि क्योंकि आपको रिफंड मिलता है, क्योंकि आपको चाइना की गवर्नमेंट की तरफ से रिलैक्सेशन मिलती है, तो इसलिए आप हमें भी इसलिए आप हमें भी रिलैक्सेशन दें प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग प्राइस के ऊपर। अंडरस्टैंड कर लें, इसको लिख लें, इसको लिख लें। मैं आपको एक मिनट देता हूँ, इसको लिखें। ये एफओबी एफओबी के ऊपर हमें क्या सर्विसेज मिलती हैं, मैं दोबारा बता देता हूँ।
सर आप दोबारा बताएं।
जब आप आपका सप्लायर कहेगा आपको कि मैं आपको एफओबी की सर्विसेज दूंगा, तो आपके जहन में एक बात आनी चाहिए कि चाइना में एक रूल है कि अगर आप प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करवाते हो और उस प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट के लिए चाइना की पोर्ट तक लेके जाते हो, तो जो चाइना की पोर्ट में जो गवर्नमेंट के एजेंट होते हैं ना, वो आपको रिलैक्सेशन देते हैं प्रोडक्ट की प्राइस की कुछ अमाउंट। मतलब लेट्स सपोज आपने प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने में या उस प्रोडक्ट की इन्वेंट्री मैन्युफैक्चर करने में सौ डॉलर लगाए हैं, तो आपको चाइना की गवर्नमेंट की तरफ से टेन परसेंट रिफंड मिलेगा, ठीक है जी। तो एक्चुअली में आपने इन्वेंट्री कितने में रेडी की है, नाइन्टी डॉलर के अंदर। तो अगर तो आपका क्लाइंट, आपका जो सप्लायर है वो आपको एफओबी दे रहा है, तो आपने अपने सप्लायर से ये बात करनी है कि क्योंकि एफओबी के अंदर आपको गवर्नमेंट की तरफ से रिलैक्सेशन मिलती है, तो आप हमें भी कोई दो तीन परसेंट रिलैक्सेशन दो प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग प्राइस के ऊपर। ठीक हो गया, लिख लिया सबने ये?
अच्छा जी, आगे चलते हैं। और एक्स वर्क्स में क्या होता है? अब एक्स वर्क्स में ये होता है कि आपका जो सप्लायर होता है, ठीक है जी, वो इन्वेंट्री तैयार करके अपने वेयर हाउस में रख लेता है। तो आपने अपने फ्राइट फॉरवर्डर को कहना है, ये जो फ्राइट फॉरवर्डर है, आपने इसको क्या कहना है, आपने इसको कहना है कि आपने मेरे सप्लायर के वेयर हाउस में जाना है, उधर से आपने मेरी इन्वेंट्री उठानी है और वो अमेज़न के वेयर हाउस तक लेके जानी है। तो दोनों केसेस में थोड़ा बहुत डिफरेंस आएगा। तो ऑब्वियसली अगर आप अपने सप्लायर को एक्सवर्क्स का कह रहे हो तो थोड़े चार्जेस भी ज़्यादा लेगा वो आपसे, क्योंकि पहले वो आपके सप्लायर के वेयर वेयर हाउस जाएगा, उधर से फिर इन्वेंट्री लेके जाएगा। और अगर आपका सप्लाई, आपकी इन्वेंट्री पहले से ही पोर्ट पे आई हुई है तो उधर से भी आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगी फ्लाइट फॉरवर्डर की तरफ से, ठीक है। तो ये चीज़ें डिफ्रेंशिएट होती हैं। बेहतरीन चीज़ क्या है? बेहतरीन चीज़ एफ ओ बी है, बेहतरीन चीज़ एफ ओ बी है। हाँ, अगर आपका सप्लायर एफ ओ बी पे ना माने, एक्सवर्क का कह रहा हो या डी डी पी का कह रहा हो, तो तब हमारे लिए बेहतरीन चीज़ डी डी पी है, ठीक है जी। फिर आप अपने सप्लायर को ही कहते हो कि देखें मार्केट में वन पॉइंट फाइव या वन पॉइंट टू या जिस तरह आपको वहाँ पे रेट का पता है अ, पर किलोग्राम का, वो आप बताते हो और वही फिर वो आपको चार्ज कर देता है। ठीक हो गया, अंडरस्टैंडिंग होगी या फ्राइट फॉरवर्डर की आप लोगों को?
सर क्वेश्चन कर सकता हूँ?
अ, चलें क्वेश्चन करें, आप पूछें।
सर एक्सबॉक्स के केस में फ्राइट फॉरवर्ड जब फ्राइट फॉरवर्ड जब हमारे सप्लायर के वेयर हाउस से उठा के पोर्ट पे शिप करवाने जाता है तो क्या चाइनीज गवर्नमेंट उसको भी रिलैक्सेशन देती है? क्योंकि वो भी तो एक्सपोर्ट ही कर रहा होता है ना बेसिकली।
नहीं, उसको नहीं देते क्योंकि वो मैन्युफैक्चरर नहीं होता, उसके पास ना स्लिप्स नहीं होती हैं, उसके पास क्लेम के लिए डॉक्यूमेंट्स नहीं होते हैं। जो मैन्युफैक्चरर होता है ना उसके पास तो डॉक्यूमेंट होते हैं, उसके पास तो अपनी मैन्युफैक्चरिंग प्राइस होती है, उसके पास सारा वो एक्सपेंडिचर्स होते हैं, तो उसको मिलता है। जो फ्राइट फॉरवर्डर होता है उसको नहीं मिलता, वो तो बस एक बेसिकली आप कह लें कि एक शिपिंग एजेंट है।
ठीक हो गया।
और सर जी जब ये सप्लायर छोड़ने जाएगा पोर्ट पे हमारी इन्वेंट्री, तो पोर्ट पे क्या वो फ्राइट फॉरवर्डर का ऑफिस वगैरह होगा, उधर आके इन्वेंट्री देगा या पोर्ट पे छोड़ आएगा या उनके हैंड ओवर करेगा, इसका क्या प्रोसेस?
पोर्ट पोर्ट पे ना बेसिकली पोर्ट पे आप फ्राइट फॉरवर्डर को कह देते हैं, एक डेट होती है ना, एक फिक्स डेट होती है, तो आपने अपने सप्लायर को एड्रेस देना है अपने फ्राइट फॉरवर्डर का या उसका फ़ोन नंबर जो भी है, तो आपका सप्लायर कॉन्टैक्ट करेगा आपके फ्राइट फॉरवर्डर से। जब वो इन्वेंट्री पोर्ट पे जाने लगेगी, उधर फ्राइट फॉरवर्डर भी मौजूद होगा, उधर आपका मैन्युफैक्चरर भी मौजूद होगा, आपका मैन्युफैक्चरर आपकी इन्वेंट्री हैंड ओवर करेगा फ्राइट फॉरवर्डर को, और वो फिर उधर से आपके वेयर हाउस में लेके आएगा अमेज़न के।
जी सर, कल आपने बताया था कि यहाँ में एक क्वालिटी इंश्योरेंस का बंदा भी हायर करना पड़ता है, तो क्या वो भी अलीबाबा पे उसकी सर्विसेज मौजूद होती हैं?
हाँ। अ, नहीं, अली बाबा पे ये इस तरह का कोई नहीं है कि इंस्पेक्टर वगैरह का कोई नहीं है, आप कोई प्राइवेटली ही हायर करना पड़ता है।
वैसे मोस्टली भला क्या होता है, मोस्टली होता है कि आपके जो क्लाइंट होता है ना, क्लाइंट होता है आपका जो सेलर होता है, उसी के बहुत सारे ना जानने वाले होते हैं, बहुत सारे उसके कॉन्टैक्ट होते हैं, तो वो खुद ही करवा लेता है।
वो एक
और उनको बेसिकली ना क्लाइंट्स को तरीका पता होता है कि हमने कैसे अपनी क्वालिटी एश्योरेंस करवानी है। अली बाबा के थ्रू उन्होंने कॉन्टैक्ट किया होता है, अगर उनके पास प्राइम अकाउंट है तो और भी अच्छी बात है। तो आप प्राइवेटली करते हो, ग्रुप्स में आप लोग देख लें, अंग्रेज़ों के जितने भी ग्रुप्स हैं ना, खासकर अमेजोन वर्चुअल असिस्टेंट से रिलेटेड, उनके अंदर बहुत सारे ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो चाइना में रहते हैं, वो आपके लिए ये काम करते हैं, वो आपके लिए एज एन इंस्पेक्टर बनते हैं और आपकी इन्वेंट्री जाके उधर इंस्पेक्ट करते हैं। तो आपको भी प्राइवेटली हायर करना पड़ता है। अली बाबा के ऊपर इस तरह की कोई सर्विसेज अभी तक नहीं आई है।
सर वो वेबसाइट नहीं है Q I M A Qima dot com, उस पर मिल जाएगा इजीली इंस्पेक्टर।
हम्म, ठीक हो गया, वो ग्रुप में सेंड कर दें वेबसाइट आप। ठीक हो गया जी। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब क्वेश्चंस अपने होल्ड ऑन करें, अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं ताकि थोड़ी सी और चीज़ें कवर कर लें हम। तो फ्राइट पाउडर क्या हमारे क्लियर हो गया। हमें लेट्स सपोज हमें ये फ्राइट पाउडर दे रहा है वन पॉइंट एट एट डॉलर दे रहा है हमें पर किलोग्राम के ऊपर। वैसे फिर बता रहा हूँ, निगोशिएट करना है इसके साथ, आपने इसके साथ भी निगोशिएट करना है, जितना मिनिमम लेके जा सकें लेके जाना है आपने। ठीक है जी, वन पॉइंट एट से कतन आगे नहीं जाना है, वन पॉइंट एट से कतन आगे नहीं जाना है, और कोशिश ये करनी है कि वन पॉइंट एट से जितना कम हो सके, चाहे सेंट्स में ही कम हो जाए ज़रूर हो। तो लेट्स सपोज अभी अभी के लिए हम क्या करते हैं कि लेट्स सपोज हमें वन पॉइंट एट एट में ये फ्राइट फॉरवर्डर हमसे मान गया हुआ है, और हमारी जो प्रोडक्ट है उसका वेट क्या है, उसके मैन्युफैक्चरिंग वेट क्या है। तो मैन्युफैक्चरिंग वेट हमें कहाँ से पता लगेगा कि जो प्रोडक्ट हम मैन्युफैक्चर करवा रहे हैं, जो प्रोडक्ट हम मैन्युफैक्चर करवा रहे हैं, लेट्स सपोज अली बाबा के ऊपर हम जो प्रोडक्ट अपनी मैन्युफैक्चर करवा रहे हैं उसका वेट हमें कहाँ से पता लगेगा, अब हमारी लिस्टिंग के ऊपर से पता लगेगा, या हमारा जो हमारा सप्लायर होगा वो हमें बताएगा कि आप ये प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करवा रहे हैं, इसका ग्रोस वेट मतलब पैकेजिंग के साथ इसका वेट इतना है। तो आप ये को, कौन बताएगा, या आपका सप्लायर बताएगा, क्योंकि यहाँ पे हम लोग एस्टिमेशन नहीं लगा रहे, यहाँ पे हमने हमारे सप्लायर से पूछना है कि आप हमारी ये प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, इसका पर यूनिट ग्रोस वेट क्या है, जिसके अंदर इसकी पैकेजिंग भी आएगी। तो उनको पता होता है ये, तो वो आपको बता देगा, आपको वो ग्रोस वेट भी बता देगा और आपको वो पर यूनिट वेट भी बता देगा। एक होता है पूरा मास्टर कर्टन का वेट और एक होता है इंडिविजुअल यूनिट का वेट। आपने पूरा भी लगाना है और आपने इंडिविजुअल भी लगाना है। अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी हम लोग इंडिविजुअल के साथ करेंगे, क्योंकि अभी हमने इंडिविजुअल प्रोडक्ट के ऊपर प्रॉफिट कैलकुलेट करना है। तो लेट्स सपोज मुझे वो मुझे बताता है कि आपकी इंडिविजुअल यूनिट का ग्रोस वेट है तकरीबन ज़ीरो पॉइंट नाइन किलोग्राम। तो ज़ीरो पॉइंट नाइन को मल्टीप्लाई करें वन पॉइंट एट एट से क्या बनता है, कोई करे यहाँ पे जिसके पास कैलकुलेटर है अभी।
Sir one point six nine two.
One point six nine two. तो मेनली आपकी जो शिपिंग कॉस्ट पड़ेगी वो लेट्स सपोज आपको पड़ती है वन पॉइंट सिक्स नाइन टू।
डॉलर, ठीक है जी, पर यूनिट के ऊपर, पर यूनिट के ऊपर ये आपकी आ गई शिपिंग कॉस्ट आ गई। सेकंड चीज़ क्या है? सेकंड चीज़ है आपकी एफ बी ए फीस। अब एफ बी ए फीस आपको किस तरह पता लगेगी? एफ बी ए फीस आपको आपका कैलकुलेटर बताएगा, आपका जो कैलकुलेटर है वो आपको एफ बी ए फीस बता रहा है। अब लेट्स सपोज आपने nine point nine seven, nine point seven five की प्रोडक्ट सेल करनी है, तो यहाँ पे अपनी प्रोडक्ट का वेट लगा दें 9.75, ठीक है जी। तो 9.75 के ऊपर आपको एफ बी ए फीस कितनी बढ़ रही है? 3.48 डॉलर्स, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है ये 3.48 डॉलर्स।
सही टोटल एफबीए फीस नहीं आएगी?
टोटल भी और इंडिविजुअल भी लगा लें, हम इंडिविजुअल तोड़ तोड़ के लगाएंगे ना ताकि अंडरस्टैंडिंग हो कि कौन कौन सी चीज़ें ऐड हो रही हैं। वैसे तो जब आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आप टोटल यहाँ से पकड़ें और वहाँ पे रख दें, लेकिन अभी मैं इसलिए कर रहा हूँ तो आगे आप लोगों को पता हो कि Profit Margin की कैलकुलेशन के अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती हैं as an expenditures. Fulfilment fees होगी। सेकंड हमारे पास आ रही है रेफरल फीस 1.46, ठीक है जी। रेफरल फीस आ गई, स्टोरेज फीस भी लिख लें क्योंकि स्टोरेज फीस वैसे होती तो बहुत माइनर है और रियल में वैसे अगर मैं आप लोग जेन्युइन की बात बताऊँ ना तो जेन्युइनली हम लोग इसको ऐड नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि हमारे पास अभी ना वो हमने वो सोचा नहीं होता कि हमारी इन्वेंट्री एक महीने से ज़्यादा पड़ी रहेगी। तो ऑब्वियसली हम एक ऐसी प्रोडक्ट पे जा रहे हैं जो हॉट सेलिंग प्रोडक्ट है, बहुत जल्दी उसकी इन्वेंट्री निकलनी है, गिव अवे भी करने हैं, तो कहाँ हमारी इन्वेंट्री एक महीने से ज़्यादा पड़ी रहेगी। वहाँ पे भेजनी ही हमने 200 है तो 200 तो ऐसे निकल जानी है। तो स्टोरेज फीस ऐड करते नहीं है, लेकिन फिर भी माइनर चेंजेस के लिए यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए ऐड कर रहा हूँ। जब आप लोग करेंगे तो कोशिश कीजिएगा इसको ना ही ऐड करें।